अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो आज की इस वीडियो में इंशाल्लाह हम लोग चैप्टर नंबर 24 को जो है वो क्विकली रिवाइज करेंगे, ठीक है, which is about the analytical chemistry. तो ये चैप्टर बेसिकली KMUCAT एस्पायरेंट्स के लिए भी है और MDCAT एस्पायरेंट्स के लिए भी है। MDCAT वाले अपने सिलेबस में देखें, वहाँ पे चैप्टर नंबर 1 होगा फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स ऑफ केमिस्ट्री। तो उसमें जो है वो कुछ टॉपिक्स मेंशनड हैं, ठीक है, specially empirical formula, molecular formula कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो वो इसी चैप्टर से उठाए गए हैं। इसके अलावा, अ, MDCAT में जो है वो कुछ आउट ऑफ सिलेबस MCQs भी आ जाते हैं, तो वो समटाइम्स इसी चैप्टर से आ जाते हैं। तो आप लोगों ने जो है वो इस चैप्टर को जो है वो यहीं से जो है वो क्विकली रिवाइज कर लेना है, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं कि Analytical Chemistry होती क्या है। Analytical Chemistry में हम लोग जो है वो क्वांटिटेटिव एनालिसिस के जो है डिफरेंट मेथड्स को, उनकी टेक्निक्स को जो है वो स्टडी कर रहे होते हैं, ठीक है। अब हमारे पास ये जो क्वांटिटेटिव एनालिसिस है ना, ये दो तरह की होती है। एक है हमारे पास क्लासिकल मेथड और दूसरा है हमारे पास मॉडर्न मेथड। तो क्लासिकल मेथड्स में हम लोग जो है वो एक्सपेरिमेंट परफॉर्म कर रहे होते थे लेबोरेटरीज़ में, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल हमारे पास कंबस्शन एनालिसिस है, ठीक है, या फिर हम लोग जो है वो, अम, एनालिसिस के लिए जो है वो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ को कंपेयर कर रहे होते थे, मतलब मेल्टिंग पॉइंट को, बॉइलिंग पॉइंट को, उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ वगैरह को, ठीक है, साल्ट एनालिसिस को, ठीक है, फंक्शनल ग्रुप डिटेक्शन, ये सारे क्लासिकल मेथड्स हैं। इसमें से हम लोग जो है वो कंबस्शन एनालिसिस को जो है वो थोड़ा डिटेल से पढ़ेंगे। कंबस्शन एनालिसिस जो है वो एक तो ये एक्सोथर्मिक प्रोसेस है, ठीक है। कंबस्शन एनालिसिस से जो है वो हम लोग एक तो कार्बन का पता करवा सकते हैं और दूसरा जो है वो हाइड्रोजन का पता करवा सकते हैं। जब भी हम लोग कंबस्शन एनालिसिस करवाते हैं और एज अ रिजल्ट हमारे पास जब at the end carbon dioxide बने ना, तो आप लोगों ने समझ जाना है कि कार्बन जो है वो प्रेजेंट है। अगर वाटर बन जाए ना तो समझ जाना है कि हाइड्रोजन प्रेजेंट है, ठीक है। इसके अलावा नीचे उसने, अ, कार्बन और हाइड्रोजन की परसेंटेज फाइंड करने के लिए कुछ रिलेशंस लिखे हुए हैं, तो आप लोगों ने इन रिलेशंस को एज इट इज़ याद करना है, ठीक है। आप लोग इन रिलेशंस को यूज़ करके, अ, कार्बन की परसेंटेज और हाइड्रोजन की परसेंटेज जो है वो फाइंड कर सकते हो। सिर्फ आप लोगों ने क्या करना है कि मैस ऑफ कंपाउंड जो है वो पुट करना है इस रिलेशन में, ठीक है। मैस ऑफ कंपाउंड आप लोग पुट करोगे तो आप लोगों के पास mass of sorry percentage of carbon और हाइड्रोजन जो है वो ईजीली कैलकुलेट हो जाएगी, ठीक है। अब नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं कि हम लोगों ने जो है वो एम्पेरिकल एंड मॉलिक्यूलर फार्मूला जो है वो कैसे डिटरमाइन करना है। तो इसके लिए जो है वो एक एग्जांपल ले लेते हैं, तो फिर उसी की बेस पर जो है वो हम लोग इसको कैलकुलेट करेंगे और देखेंगे कि इसको कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो उसने बोला कि हमारे पास एक कंपाउंड है जिसका मॉलिक्यूलर मास जो है वो 180 है, मॉलिक्यूलर मास के बने 180। फिर वो कहता है कि हमारे पास उसमें कार्बन की तादाद जो है वो 39.97 है, ठीक है, और हाइड्रोजन जो है वो 6.67% है। कहते हैं कि calculate the empirical formula and molecular formula. तो एम्पेरिकल फार्मूला और मॉलिक्यूलर फार्मूला कैलकुलेट करने के लिए जो है वो डिफरेंट स्टेप्स हैं, तो वन बाय वन इन स्टेप्स को देखते हैं। तो स्टेप नंबर 1 में जो है वो हम लोग अमाउंट ऑफ एलिमेंट्स फाइंड करते हैं, ठीक है। इसमें हम लोग ये देखते हैं कि कार्बन की कितनी परसेंटेज है और हाइड्रोजन की कितनी है, ठीक है।
अगर तो कार्बन और हाइड्रोजन के परसेंटेज को हम लोग सम करें और वो हंड्रेड के इक्वल आ जाए तो इसका मतलब है कि उस कंपाउंड में जो है वो ऑक्सीजन प्रेजेंट नहीं है, ठीक है। मतलब पूरा कंपाउंड में जो है वो सिर्फ और सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन ही है। लेकिन अगर हम लोग जो है वो इस कार्बन और हाइड्रोजन की परसेंटेजेस को प्लस करें, ठीक है, और वो हंड्रेड से लेस हो, फिर हम लोग क्या करेंगे कि इसका जो आंसर आएगा तो उस, उसको हम लोग जो है वो हंड्रेड में से माइनस करेंगे, फिर जो हमारे पास आंसर आएगा ना तो वो जो है वो परसेंटेज होगी ऑक्सीजन की, ठीक है। अब जिस तरह इस केस में उसने लिखा है कि कार्बन हमारे पास thirty nine point nine seven percent है, हाइड्रोजन जो है वो six point six seven percent है, तो हम लोग क्या करेंगे कि इन दोनों को प्लस करेंगे, thirty nine point nine seven plus six point six seven, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, तो ये तकरीबन फोर्टी सिक्स या फोर्टी सेवन पॉइंट समथिंग बनती है, ठीक है। फिर उसको हम लोगों ने वो जो है वो हंड्रेड में से माइनस करना है। जब हम लोग जो है वो इनको प्लस करके हंड्रेड में से माइनस करेंगे तो हमारे पास fifty three point three six percent आ जाएगी। ये fifty three point three six जो है वो किसको जो है वो रिप्रेजेंट कर रही है, ऑक्सीजन को, ठीक है। इसका मतलब ये है कि हमारे पास ये जो भी कंपाउंड है जिसका हम लोगों ने मॉलिक्यूलर फार्मूला या एम्पेरिकल फार्मूला कैलकुलेट करना है, उसमें कार्बन भी है, हाइड्रोजन भी है और ऑक्सीजन भी है। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट जाते हैं अपने सेकंड स्टेप पे। इसमें हम लोग जो है वो हर एलिमेंट का जो है वो मोल फाइंड करते हैं। तो मोल्स आप लोगों को पता है कि कैसे फाइंड करते हैं, ठीक है। परसेंटेजेस हमें गिवन है, जस्ट आप लोगों ने क्या करना है कि इनके मोलर मास पर जो है वो इनको डिवाइड करते जाना है। कार्बन का ट्वेल्व होता है तो इस, तो इसको हम लोग thirty nine point nine seven को जो है वो ट्वेल्व के साथ डिवाइड करेंगे, ठीक है। हाइड्रोजन का वन होता है, ऑक्सीजन का जो है वो सिक्सटीन होता है। तो आप लोगों ने जस्ट सेकंड स्टेप में जो है वो नंबर ऑफ मोल्स फाइंड कर लेने हैं, ठीक है, या मोल्स ऑफ एलिमेंट्स फाइंड कर लेने हैं उनके मोलर मैसेज के साथ उनको डिवाइड करके, ठीक है। जब हम लोग डिवाइड करेंगे तो हमारे पास कार्बन का कितने आ जाएंगे, three point double three one, hydrogen का जो है वो सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन और ऑक्सीजन का जो है वो three point double three five. Step three में हम लोग जो है वो सिंपल मोलर रेशियोज़ लेते हैं। अब सिंपल मोलर रेशियोज़ के लिए इस तरह से होता है कि हमारे पास ये जो हम लोगों ने मोल्स फाइंड किए हैं ना एलिमेंट्स के, तो सबसे कम मोल्स हमारे पास यहाँ पे कितने आए हैं, three point double three one सबसे कम है ना। तो हम लोग क्या करेंगे कि इन सब को जो है वो डिवाइड कर लेंगे three point double three one के साथ, ठीक है, ये रूल है। तो जब हम लोग जो है वो कार्बन वाले के three point double three one को three point double three one के साथ डिवाइड करेंगे तो हमारे पास वन आ जाएगा। इस तरह से हाइड्रोजन का टू आ जाएगा और ऑक्सीजन का जो है वो वन आ जाएगा। तो फिर इन्हीं वन टू वन की बेस पे हम लोग जो है वो इसका एम्पेरिकल फार्मूला बना देंगे। एम्पेरिकल फार्मूला फिर आप लोग देख सकते हो, देखो कार्बन के साथ हम लोग हमारा कार्बन का क्या आंसर आया वन, तो हम लोग कार्बन के नीचे वन लिखेंगे, ठीक है। और हाइड्रोजन के साथ इसका आंसर हमारे पास टू आया तो हम लोग हाइड्रोजन के साथ नीचे टू लिख लेंगे। ऑक्सीजन का जो है वो इसका भी वन आया, तो हम लोग ऑक्सीजन के साथ भी वन लिखेंगे, लिख लेंगे, ठीक है। या फिर हम लोग इसको इस तरह भी लिख सकते हैं सी एच टू ओ, ठीक है। अब ये जो सी एच टू ओ आ गया ना, ये हमारे पास जो है वो एम्पेरिकल फार्मूला है, ठीक है। अब हम लोगों ने क्या करना है कि मॉलिक्यूलर फार्मूला फाइंड करना है। अब फोर्थ स्टेप के बाद जो है वो फिफ्थ, सिक्स्थ और सेवन्थ स्टेप जो है ना, ये हम लोग सॉल्व करेंगे फॉर मॉलिक्यूलर फार्मूला। तो अब ये हमारे पास एम्पेरिकल फार्मूला आ गया, तो इससे हम लोगों ने क्या करना है कि एम्पेरिकल फार्मूला मैस फाइंड करना है। एम्पेरिकल फार्मूला मैस कैसे फाइंड करेंगे, वो ऐसे फाइंड करेंगे, देखिए देखो हमारे पास कार्बन का मोलर मास ट्वेल्व होता है, ठीक है, हाइड्रोजन का वन होता है, लेकिन यहाँ पे दो हाइड्रोजन है, इसलिए हम लोग जो है वो यहाँ पे वन मल्टीप्लाई टू लिखेंगे। और ऑक्सीजन का कितना होता है? सिक्सटीन होता है। तो ये हमारे पास कितना बन जाएगा? Twelve plus two plus sixteen, ये थर्टी बन जाता है, ठीक है। तो इन दिस एंड दैट में हम लोगों ने जो है वो एम्पेरिकल फार्मूला मैस फाइंड कर लिया है। अब नेक्स्ट स्टेप नंबर सिक्स में हम लोग क्या करते हैं कि रेशो लेते हैं, ठीक है, मॉलिक्यूलर मॉलिक्यूलर मैस की और एम्पेरिकल फार्मूला मैस की। तो मॉलिक्यूलर मैस हमारे पास कितना है, ये आप लोगों के पास ये स्टेटमेंट में गिवन है विच इज़ वन एटी। तो हम लोग क्या करेंगे कि इस वन एटी को जो है वो डिवाइड कर लेंगे एम्पेरिकल फार्मूला मैस के साथ, ठीक है, जो कि हमारे पास थर्टी है। तो थर्टी के साथ इसको डिवाइड कर लेंगे तो हमारे पास क्या आंसर आएगा, सिक्स। अब इसके बाद हमारे पास लास्ट स्टेप है जिसमें हम लोगों ने क्या करना है कि मॉलिक्यूलर फार्मूला फाइंड करना है। अब मॉलिक्यूलर फार्मूला फाइंड करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, देखो मॉलिक्यूलर फार्मूला फाइंड करने के लिए हम लोग इस तरह करते हैं कि molecular formula is equal to N multiply empirical formula, ठीक है। एन यहाँ पे हमारे पास ये रिप्रेजेंट कर रहा है ये वाली सिक्स, ठीक है, जो हम लोगों ने रेशो ली थी, ठीक है। सो हम लोग क्या करेंगे, सिक्स को मल्टीप्लाई कर, कर लेंगे इस एम्पेरिकल फार्मूला के साथ, ठीक है, सी एच टू ओ के साथ, सी एच टू ओ के साथ। तो ये क्या बन जाएगा, ऑक्सीजन कार्बन के साथ हमारे पास यहाँ पे वन है, सिक्स वन ज़ार सिक्स हो जाएगा, सी सिक्स, हाइड्रोजन के साथ यहाँ पे टू है, टू सिक्स यार ये ट्वेल्व हो जाएगा, और ऑक्सीजन के साथ भी जो है वो यहाँ पे वन है, सिक्स वन ज़ार सिक्स। तो ये हमारे पास आ गया मॉलिक्यूलर फार्मूला, ठीक है, C six H twelve O six. तो मतलब ये ऊपर जो कुछ भी बात हो रही थी ये ग्लूकोज की हो रही थी, ठीक है। तो इन दिस एंड दैट वे हम लोग जो है वो मॉलिक्यूलर फार्मूला भी फाइंड कर सकते हैं और एम्पेरिकल फार्मूला भी फाइंड कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे कुछ एमसीक्यू पॉइंट्स हैं। साल्ट एनालिसिस जो है वो ये क्वांटिटेटिव एनालिसिस है और कंबस्शन एनालिसिस जो है वो क्वालिटेटिव एनालिसिस है, ठीक है। इसके बाद हम लोग देखते हैं कि हमारे पास मॉडर्न मेथड्स कौन कौन से हैं। तो ये जो हमारे पास डिफरेंट किस्म की स्पेक्ट्रोस्कोपीज़ हैं, I R spectroscopy, UV visible spectroscopy, atomic absorption, ठीक है, N M R, refractometer, polarimeter, colorimeter, P H meter, mass spectroscopy, ये सारे जो है वो मॉडर्न मेथड्स हैं, ठीक है, एनालिसिस के। अब उसके बाद यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, कहता है कि modern methods are superior to classical methods. तो ये बात बिल्कुल ठीक है, मॉडर्न मेथड्स जो है वो ये सुपीरियर हैं as compare to classical methods. फिर आगे उसकी रीजंस बताई हैं इनकी, तो रीजंस ये जितनी भी हैं ये आप लोग खुद पढ़ लोगे, ठीक है, क्योंकि समटाइम्स एमसीक्यू में वो आपसे पूछ सकता है कि why modern methods are superior than classical methods, ठीक है। तो आप लोगों को ये रीजन एटलीस्ट पता होनी चाहिए। अब नेक्स्ट हम लोग जो है वो डायरेक्टली इन टेक्निक्स पर जाते हैं। तो हमारे पास फर्स्ट जो मॉडर्न मेथड है वो इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी है, ठीक है, आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी। अच्छा, आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी को हम लोग यूज़ करते हैं फॉर द डिटेक्शन ऑफ या डिटर्मिनेशन ऑफ फंक्शनल ग्रुप। तो आप लोगों से क्वेश्चन कर सकते हैं कि हम लोग फंक्शनल ग्रुप को जो है वो डिटरमाइन करने के लिए कौन सी स्पेक्ट्रोस्कोपी यूज़ करते हैं, तो उसके लिए हम लोग आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी यूज़ करते हैं, ठीक है।
और ये जो हमारे पास I R absorption होती है ना, ये एटॉमिक वाइब्रेशन कॉज करती है, इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन कॉज नहीं करती, ठीक है। और इसको हम लोग जो है वो वेव नंबर में मेजर करते हैं, मतलब सेंटीमीटर में मेजर करते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारे पास टाइप्स ऑफ वाइब्रेशंस। वाइब्रेशन हमारे पास दो तरह की होती हैं, ठीक है, stretching vibration and bending vibration. अब स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन में क्या होता है, इसमें हमारे पास एटॉमिक डिस्टेंस इंक्रीज और डिक्रीज हो रहा होता है, लेकिन जो एंगल है ना, बॉन्ड एंगल, वो चेंज नहीं हो रहा होता, ठीक है। तो इस तरह की वाइब्रेशन को जो है वो स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन कहते हैं। और हमारे पास जो बेंडिंग वाइब्रेशन होती है उसमें बॉन्ड एंगल चेंज हो रहा होता है, ठीक है, जबकि बॉन्ड डिस्टेंस जो है वो ये कांस्टेंट रहता है, सेम होता है, ये चेंज नहीं होता। तो ये दो इनमें डिफ्रेंशिएटिंग पॉइंट्स हैं। अच्छा, यहाँ पे स्ट्रेचिंग वाइब्रेशंस के बारे में उसने लिखा है कि ये सिमेट्रिक भी होती हैं और ये एंटी सिमेट्रिक भी होती हैं, ठीक है। जबकि हमारे पास जो बेंडिंग वाइब्रेशंस हैं ये चार तरह की हो सकती हैं, ये रॉकिंग भी हो सकती हैं, सीजरिंग भी हो सकती हैं, वैगिंग भी हो सकती हैं और ट्विस्टिंग भी हो सकती हैं, ठीक है। तो ये इसकी फोर टाइप्स हैं। आप लोग इस तरह करो कि बुक को ओपन करके तो इन चारों की भी डेफिनेशन को देख लो। I think books में डेफिनेशन नहीं है, सिंपल डायग्राम्स बनी हुई हैं, लेकिन डेफिनेशन आप लोग जो है वो आ, कहीं से कंसल्ट कर लो ताकि आपको पता हो कि ये सीजरिंग क्या होती है, वैगिंग क्या होती है। नेक्स्ट इसने यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखे हैं कि हमारे पास कहता है कि रॉकिंग और सीजरिंग जो है वो ये इन प्लेन वाइब्रेशंस होती हैं और ट्विस्टिंग एंड वैगिंग जो है ना ये आउट प्लेन वाइब्रेशंस होती हैं, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कहते हैं कि total number of vibrations और डिग्री ऑफ फ्रीडम जो है वो डिपेंड करती हैं नंबर ऑफ एटम्स पे, ठीक है, नंबर ऑफ एटम्स एन पे डिपेंड करती हैं, ठीक है। अब आगे उसने जो है वो लीनियर मॉलिक्यूल्स के लिए और नॉन लीनियर मॉलिक्यूल्स के लिए जो है वो डिफरेंट रिलेशंस दिए हैं, तो उनको देखते हैं। कहते हैं कि for non linear molecules number of vibrations और डिग्री ऑफ फ्रीडम फाइंड करने के लिए हम लोग जो है वो कौन सा रिलेशन यूज़ करते हैं, थ्री एन माइनस सिक्स। और जो लीनियर मॉलिक्यूल्स होते हैं ना उनमें हम लोग नंबर ऑफ वाइब्रेशंस या डिग्री ऑफ फ्रीडम फाइंड करने के लिए जो है वो three N minus five relation, ये वाला रिलेशन यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ओवरऑल ये लोग सिर्फ एन की वैल्यू पे डिपेंड कर रहे हैं, ठीक है। तो आप लोगों से अगर क्वेश्चन करता है कि आप लोग जो है वो किसी मॉलिक्यूल के लिए फाइंड करो तो आप लोगों ने पहले उसका स्ट्रक्चर देखना होगा कि वो लीनियर है नॉन लीनियर है। अगर तो लीनियर हुआ तो फिर आप लोग जो है वो ये सेकंड वाला फार्मूला यूज़ करोगे और नॉन लीनियर के लिए फर्स्ट वाला फार्मूला यूज़ करोगे, ठीक है। ईजी है लेकिन समटाइम्स उस वक्त बंदा कंफ्यूज हो जाता है एमसीक्यूज़ में, तो आपको ये फाइंड करना आता हो। अब नेक्स्ट यहाँ पे जो है वो उसने कुछ एग्जांपल्स दी हैं, ठीक है, वाटर की और कार्बन डाइऑक्साइड की। तो देखो वाटर का हमारे पास जो है वो ये बेंड सा स्ट्रक्चर होता है, हमारे पास ये नॉन लीनियर मालिक्यूल है, ठीक है। और कार्बन डाइऑक्साइड का स्ट्रेट स्ट्रक्चर होता है, 180 डिग्री होता है, तो हम लोग इसको कह सकते हैं कि ये लीनियर मालिक्यूल है, ठीक है। तो फिर इसलिए हम लोग वाटर के लिए जो है वो थ्री एन माइनस सिक्स वाला रिलेशन यूज़ करेंगे, ठीक है, और कार्बन डाइऑक्साइड के लिए जो है वो थ्री एन माइनस फाइव वाला रिलेशन यूज़ करेंगे, ठीक है। तो अब देखो वाटर में हमारे पास एन कितने हैं, दो हाइड्रोजन के हैं, एक ऑक्सीजन का है, मतलब टोटल तीन हो गए, थ्री इंटू थ्री माइनस सिक्स, ये क्या बन जाता है, nine minus six is equal to five, sorry five नहीं फोर, ठीक है। और कार्बन डाइऑक्साइड में हमारे पास नंबर ऑफ़ एटम्स जो है वो थ्री हैं, ठीक है, एक एक कार्ब, एक कार्बन का है और दो जो है वो ऑक्सीजन के हैं। तो हम लोग क्या लिखेंगे इसका भी three into three minus five, तो इसमें angle of, sorry number of vibration या डिग्री ऑफ फ्रीडम कितने होंगे, फोर, सॉरी फाइव, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग जो है वो नंबर ऑफ़ वाइब्रेशंस या डिग्री ऑफ फ्रीडम्स जो है वो फाइंड कर सकते हो। अब नेक्स्ट यहाँ पे जो है वो उसने I R के कुछ फंक्शंस मेंशन किए हैं। कहता है कि हम लोग I R को यूज़ करते हैं फंक्शनल ग्रुप की डिटेक्शन के लिए, ठीक है, किसी मॉलिक्यूल का स्ट्रक्चर डिटरमाइन करने के लिए, ठीक है। फिर उसने यहाँ पे लिखा कि हम लोगों ने I R reason को जो है वो टू टाइप्स में या टू रीजन्स में डिवाइड किया हुआ है। एक को जो है वो फिंगरप्रिंट रीजन कहते हैं, दूसरे को जो है वो फंक्शनल ग्रुप रीजन कहते हैं, ठीक है। फिंगरप्रिंट रीजन की जो वेवलेंथ है तो वो सिक्स हंड्रेड से लेकर ना फिफ्टीन हंड्रेड सेंटीमीटर तक है, ठीक है। और फंक्शनल ग्रुप रीजन जो है वो ये फिफ्टीन हंड्रेड से लेकर ना फोर थाउजेंड सेंटीमीटर तक है, ठीक है। तो आप लोगों ने इन रेंजेस को याद कर लेना है। नेक्स्ट हमारे पास I R के यूजेस या इसकी एप्लीकेशंस, तो इसको हम लोग यूज़ करते हैं किसी भी अननोन कंपाउंड को फाइंड करने के लिए या उसको आइडेंटिफाई करने के लिए, ठीक है, इम्प्योरिटीज़ को डिटेक्ट करने के लिए। इसको हम लोग यूज़ करते हैं आइसोमर्स को जो है वो डिटेक्ट करने के लिए, ठीक है, फंक्शनल ग्रुप आइसोमर्स को फाइंड करने के लिए, टाटोमर्स को फाइंड करने के लिए, या फिर हम लोग जो है वो इनऑर्गेनिक कॉम्प्लेक्सेस को आइडेंटिफाई करने के लिए जो है वो I R को जो है वो यूज़ करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास टेक्निक या मेथड है मॉडर्न मेथड अल्ट्रावायलेंट और विजिबल स्पेक्ट्रोस्कोपी। तो यहाँ पे जो है वो दो चीज़ें इंपॉर्टेंट लिखी हुई हैं, एक तो अल्ट्रावायलेंट रेडिएशंस की ये रेंज और दूसरा विजिबल की, ठीक है। अल्ट्रावायलेंट जो है वो टू हंड्रेड नैनोमीटर से लेकर फोर हंड्रेड नैनोमीटर तक होता है, ठीक है। और जो विजिबल है वो फोर हंड्रेड से लेकर ना वो एट हंड्रेड नैनोमीटर तक इसकी रेंज है, ठीक है। तो ये आप लोगों ने दो वैल्यूज़ याद करनी है यहाँ से। फिर उसके बाद इसने बोला है कि हमारे पास जितने भी सब्सटेंसेस होते हैं तो उसमें इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। कहता है कि ये इलेक्ट्रॉन जो है वो इन वेवलेंथ को जो है वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं, ठीक है। और ये जो एब्जॉर्प्शन होती है ना, ये किसके अकॉर्डिंगली होती है, ये बियर लैम्बर्ट लॉ के अकॉर्डिंग होती है। तो आप लोगों से क्वेश्चन कर सकता है कि इलेक्ट्रॉन जो है वो वेवलेंथ्स को जो है वो एब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है, किस बेसिस पे, तो वो बियर लैम्बर्ट लॉ के अकॉर्डिंग जो है वो एब्जॉर्प्शन करते हैं, ठीक है। और बियर लैम्बर्ट लॉ में हम लोग एब्जॉर्प्शन के बारे में ही पढ़ रहे होते हैं, ठीक है।
आगे जाकर देखते हैं। अब बियर लैम्बर्ट्स लॉ क्या क्या कहता है? कहता है absorption of the UV और the visible radiation is directly proportional to the product of the concentration of the solute and path followed of the sample solution. ठीक है, कहता है कि हमारे पास ये जो एब्जॉर्प्शन होती है ना, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है कंसंट्रेशन के प्रोडक्ट के, ठीक है, और path length of the sample के। तो मैथमेटिकली अगर हम लोग इसको देखें तो हमारे पास A is directly proportional to C L and A is equal to E C L, ठीक है। अब यहाँ पे ए जो है वो एब्जॉर्प्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, ई जो है ये मोलर एब्जॉर्बिटिविटी को रिप्रेजेंट कर रही है और ये कांस्टेंट है, ठीक है, और सी जो है वो कंसंट्रेशन ऑफ सोल्यूट को रिप्रेजेंट कर रहा है और एल जो है ये पाथ ऑफ लेंथ, ठीक है, उसको रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये इसकी जो है मैथमेटिकल फॉर्म है बियर्ड बियर लैम्बर्ट लॉ की, ठीक है। नेक्स्ट उसने बात की कि हम लोग यूवी विजिबल स्पेक्ट्रोस्कोपी को जो है वो यूज़ करते हैं क्वांटिटेटिव एनालिसिस के लिए भी और क्वालिटेटिव एनालिसिस के लिए भी, ठीक है। और हमारे पास ये जो मोलर एब्जॉर्बिटिविटी है ना, तो इसका यूनिट क्या है, थाउजेंड सेंटीमीटर पर मिलीलीटर, ठीक है, ये इसका यूनिट है। फिर यहाँ से आप लोग देख रहे थे कि हमारे पास जो क्वार्ट्स है ना, कहते हैं कि generally used in the visible spectrophotometer और मेड अप ऑफ, कहते हैं कि ये ये जो क्वार्ट्स है ना, C U R V E T S, कहते हैं कि ये quartz Q U A R T Z, glass और प्लास्टिक, इन तीनों चीज़ों से मिलकर बना होता है, ठीक है। फिर कहता है कि हमारे पास जो ऐसा क्वार्ट जो ग्लास और प्लास्टिक से मिलकर बना होता है ना, उसको हम लोग जो है वो विजिबल रीजन में यूज़ करते हैं, ठीक है। अल्ट्रावायलेट रीजन में यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि ये जो ग्लास और प्लास्टिक होती है ना, ये अल्ट्रासाउंड रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर लेती हैं। सो दैट इज़ वाई हम लोग इसको अल्ट्रावायलेट रीजन में जो है वो यूज़ नहीं करते, ठीक है। और जो हमारे पास क्वार्ट्स होते हैं ना, क्वार्ट्स, इसको हम लोग अल्ट्रावायलेट में भी कर सकते हैं और विजिबल में भी कर सकते हैं, ठीक है। सिर्फ ग्लास और प्लास्टिक को जो है वो हम लोग अल्ट्रावायलेट में नहीं कर सकते यूज़, ठीक है। बस इसने यहाँ पे यही बात की है। बस आपको पता हो कि हम लोग अल्ट्रावायलेट में कौन कौन सी चीज़ें यूज़ करते हैं, ठीक है, और विजिबल में जो है वो कौन से क्वार्ट्स यूज़ करते हैं, ये जो दो चीज़ें आपको पता हो। नेक्स्ट टेक्निक है हमारे पास, या नेक्स्ट मेथड है हमारे पास एनएमआर, ठीक है, न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस। तो ये बेसिकली हमारे पास स्ट्रक्चर डिटरमाइनिंग टेक्निक होती है, ठीक है। आप लोगों से क्वेश्चन कर सकते हैं कि हम लोग कौन सी टेक्निक को यूज़ करके जो है वो किसी भी कंपाउंड के स्ट्रक्चर को डिटरमाइन कर सकते हैं, तो हम लोग एनएमआर को जो है वो यूज़ करते हैं, ठीक है, स्ट्रक्चर को डिटरमाइन करने के लिए। फिर कहता है कि ये बेस करती है that protons possess similar spin to that of electrons. कहता है कि ये बेस करती है कि हमारे पास जो प्रोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स होते हैं तो इनमें स्पिनिंग जो है वो सिमिलर होती है, ठीक है। और और कहते हैं कि बिहेव लाइक अ मैग्नेट, ठीक है, और उसका हम लोग जो है वो न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस कहते हैं, ठीक है। ये उसका बेसिक और जनरल इंट्रो इंट्रो था। आगे देखते हैं कि ये क्या कहता है। नेक्स्ट कहते हैं कि हमारे पास ये जो स्पिनिंग होती है ना, ये दो तरह की होती है, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज। फिर नेक्स्ट उसने बोला कि ऐसा प्रोटॉन जिसकी स्पिन जो है वो मैग्नेटिक फील्ड के अलाइन हो, मतलब उसी की डायरेक्शन में हो, तो उसकी जो एनर्जी होती है वो हायर होती है, ठीक है, उस प्रोटॉन से जो कि मैग्नेटिक फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहा हो या मैग्नेटिक फील्ड के एक्सटर्नली किसी दूसरी फील्ड के साथ वो जा रहा हो, ठीक है। बस वो प्रोटॉन जो मैग्नेटिक फील्ड के साथ अलाइंड होगा ना, तो उसकी एनर्जी जो है वो हाई होगी। और ये जो एनर्जी डिफरेंस होती है ना, इसे हम लोग डेल्टा ई से रिप्रेजेंट करते हैं। और आगे इसने लिखा कि दो स्पिन स्टेट्स हों तो उनके दरमियान जो डेल्टा ई होता है, मतलब एनर्जी डिफरेंस होता है, वो बहुत स्मॉल होता है, ठीक है। और फिर उसने लिखा कि हमारे पास ये जो डेल्टा ई होता है ना, ये रेडियो फ्रिक्वेंसी की रेंज में जो है वो लाई करता है। आप लोगों से क्वेश्चन कर सकता है कि ये जो एनर्जी डिफरेंस है, ठीक है, डेल्टा ई, ये कौन से रीजन में फॉल करता है, तो ये रेडियो फ्रिक्वेंसी के उसमें फॉल करता है, ठीक है। और हम लोग एनएमआर में जो है वो रेडियो वेव्स को यूज़ करते हैं। ये भी पूछ सकते हैं कि हम लोग एनएमआर वेव्स में, एनएमआर स्पेक्ट्रोस्कोप में कौन सी वेव्स यूज़ करते हैं, रेडियो वेव्स, ठीक है, रेडियो रेज। तो आगे उसने इसी चीज़ को कंक्लूड किया और उसने एक स्टेटमेंट दिया गया था कि nuclear magnetic resonance is a phenomena that occurs when the protons aligned along the applied magnetic field, ठीक है, absorb a definite amount of energy and change their spin state. तो उसने वही बात की है कि हमारे पास जो प्रोटॉन होता है ना, वो अप्लाइड मैग्नेटिक फील्ड के अलाइन जो है वो आ, वो करता है, मूव करता है, और वो कुछ डेफिनेट अमाउंट ऑफ एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेता है और अपनी स्पिन को चेंज कर देता है, ठीक है। तो इसलिए हमारे पास इसे न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस कहते हैं। अच्छा, हमारे पास ये जो डेल्टा ई है ना, तो इस पर दो फैक्टर्स जो है वो अफेक्ट होते हैं। Number one chemical environment proton का, और दूसरा हमारे पास क्या है, स्ट्रेंथ ऑफ अप्लाइड फील्ड, ठीक है। हमारे पास डेल्टा ई वैल्यू जो है वो उतनी ही ज़्यादा होगी जितनी ज़्यादा हमारे पास जो है वो मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ जो है वो स्ट्रॉन्ग होगी, ठीक है। तो उसके साथ डायरेक्ट रिलेशन है। अब नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं कि हमारे पास ये एनएमआर स्पेक्ट्रोमीटर जो है वर्क कैसे करता है। तो इसके लिए जो है वो दो चीज़ें चाहिए होती हैं। एक है हमारे पास सॉल्वेंट और दूसरा है हमारे पास रेफरेंस लिक्विड, ठीक है। अब सॉल्वेंट और रेफरेंस लिक्विड हमें चाहिए होती हैं एनएमआर स्पेक्ट्रोमीटर में। अब ये जो सॉल्वेंट और रेफरेंस लिक्विड है, इनके कुछ ना कुछ करेक्टरिस्टिक फीचर्स होने चाहिए, तब हम लोग जो है वो उनको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो सॉल्वेंट हम लोग वो सॉल्वेंट यूज़ करेंगे जो कि प्रोटॉन फ्री हो, ठीक है, इनर्ट हो और वोलेटाइल हो। सिर्फ ये तीनों उसमें प्रॉपर्टीज़ हुई तो हम लोग उसको एनएमआर स्पेक्ट्रोमीटर में यूज़ कर सकते हैं। रेफरेंस लिक्विड का ये कहता है कि हमारे पास जो है वो जो प्रोटॉन हम लोग यूज़ करेंगे ना, या ऐसा लिक्विड यूज़ करेंगे जिसमें प्रोटॉन जो है वो किसी एक इन्वायरमेंट का यूज़ किया हो, ठीक है, मल्टीपल इन्वायरमेंट्स के प्रोटॉन्स ना हो, एक ही इन्वायरमेंट का प्रोटॉन होना चाहिए, ठीक है। और लिक्विड ऐसा होना चाहिए कि जो प्रोड्यूस करे स्ट्रॉन्ग सिंगल पीक, ठीक है, एक ही पीक जो है वो प्रोड्यूस करे और वो सिंगल पीक हो। लिक्विड जो है वो इनर्ट होना चाहिए और वोलेटाइल होना चाहिए, ठीक है। ये चार प्रॉपर्टीज़ उस लिक्विड में होंगी तो उसको हम लोग जो है वो एज एन रेफरेंस लिक्विड जो है वो यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा हम लोग जो है वो एन एम आर स्पेक्ट्रोस्कोपी में जो है वो स्टैंडर्ड के लिए जो है वो टी एम एस को यूज़ करते हैं। T M S stand for tetra methyl silane, ठीक है, इसको हम लोग यूज़ करते हैं एज एन रेफरेंस लिक्विड, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये एम सी क्यू आ सकता है। इसके अलावा यहाँ पे और भी कुछ एम सी क्यू पॉइंट्स है, कहता है कि nuclei containing the even number of protons और neutrons have zero spin quantum number. तो कहता है कि हमारे पास ऐसे न्यूट्रॉन्स जिनके पास जो है वो number of protons and number of neutrons जो है वो इवन होंगे। फॉर एग्जांपल उसने अब यहाँ पे एग्जांपल भी दिया कार्बन फोर्टीन, ठीक है, और ऑक्सीजन सिक्सटीन। अब देखो ये इवन है, दिस मीन्स दैट इनकी स्पिन क्वांटम नंबर जो है वो ज़ीरो होगी। तो आप लोगों से ये भी क्वेश्चन कर सकते हैं कि which one of the following has zero spin quantum number. फिर आप लोग देखो कि कौन सा इवन है कौन सा ऑड है, तो इवन वाले का आप लोग बोल दोगे कि इसकी स्पिन जो है वो ज़ीरो होगी, ठीक है। और ये जो हमारे पास ऐसे आ, ऐसे न्यूक्लियाई जिनकी स्पिनिंग जो है वो ज़ीरो होगी या उनके नंबर ऑफ प्रोटॉन्स या न्यूट्रॉन जो है वो इवन होंगे तो वो एन एम आर स्पेक्ट्रोस्कोपी में जो है वो इनविजिबल होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास कुछ एम सी क्यू पॉइंट्स कहते हैं कि न्यूक्लियाई जिनके पास जो है वो even number of electrons and protons हों तो वो जो है वो किसी भी किस्म की जो है वो पीक नहीं देते एन एम आर स्पेक्ट्रोस्कोपी में, ठीक है। दूसरा पॉइंट यहाँ पे उसने लिखा कि मीथेन, ईथेन एंड बेंजीन जो है वो ये एक ही पीक बनाते हैं, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। तीसरा कहता है कि ethanol has three types of protons, so इसकी वजह से इथेनॉल जो है वो तीन पीक्स बनाता है, ठीक है। और hexanoic acid has five types of protons, तो ये फाइव पीक्स बनाता है, ठीक है। तो ये डिफरेंट एग्जांपल्स हैं, तो इन एग्जांपल्स में से आता है, ठीक है। आपको पता होगा कौन सा कंपाउंड एन एम आर स्पेक्ट्रोस्कोपी में कितनी कितनी पीक्स बनाता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास केमिकल शिफ्ट। देखो एन एम आर स्पेक्ट्रम में जो है वो हम लोग अबंडेंस को जो है वाई एक्सिस पे रिप्रेजेंट करते हैं और फ्रिक्वेंसी को जो है वो एक्स एक्सिस पे रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। और ये जो फ्रिक्वेंसी होती है ना, ठीक है, फ्रिक्वेंसी जिसको हम लोग एक्स एक्सिस पे रिप्रेजेंट करते हैं, इसको हम लोग एक यूनिट में मेजर करते हैं, उस यूनिट को जो है वो केमिकल शिफ्ट कहा जाता है, ठीक है। और इसी केमिकल शिफ्ट को जो है वो हम लोग हम लोग दो स्केल्स पर एक्सप्रेस करते हैं, एक को डेल्टा स्केल कहते हैं और दूसरे को टाउ स्केल कहते हैं, ठीक है। अब हम लोगों ने पहले बात की थी कि हम लोग जो है वो रेफरेंस लिक्विड जो है वो टी एम एस को यूज़ करते हैं, टेट्रामिथाइल साइलेन को जो है वो यूज़ करते हैं as an reference reference liquid. तो हमारे पास रेफरेंस लिक्विड जो है टी एम एस, इसकी केमिकल शिफ्ट अगर हम लोग देखें तो डेल्टा स्केल पे जो है वो ज़ीरो पी पी एम होगी, ठीक है, और टाउ स्केल पे जो है वो टेन पी पी एम होगी। तो आप लोगों ने ये दो ये दो पॉइंट्स याद रखने हैं कि टी एम एस की जो है केमिकल शिफ्ट डेल्टा स्केल पे ज़ीरो पी पी एम होगी और टाउ टाउ स्केल पे जो है वो टेन पी पी एम होगी।
इससे अगला जो पॉइंट लिखा हुआ है इसमें कोई एमसीक्यू पॉइंट नहीं है, और उससे जो नेक्स्ट पॉइंट है ये हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। वो यही कह रहा है कि डेल्टा स्केल पे जो है वो टी एम एस के जो सिग्नल्स होंगे या उसकी केमिकल शिफ्ट होगी वो ज़ीरो पी पी एम होगी और टॉप पे जो है वो टेन पी पी एम होगी। नेक्स्ट उसने बात की, कहते हैं chemical shift of the proton is difference between the frequency of absorption to that of the T M S measured in the parts per million, ठीक है, पी पी एम। तो यही कह रहा है कि हमारे पास ये जो प्रोटॉन की केमिकल शिफ्ट है ना, ये फ्रिक्वेंसी ऑफ एब्जॉर्प्शन और टी एम एस के पार्ट्स पर मिलियन के डिफरेंस के इक्वल होती है, ठीक है। आगे उसने एक रिलेशन भी दिया कि हमारे पास chemical shift is equal to observed shift from T M S in hertz divided by operating frequency of the spectrophotometer. देखो इतनी डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है इस चैप्टर में जो है वो इस चैप्टर में से एक से दो एम सी क्यूज़ आते हैं, ठीक है, और वो मोस्टली या तो आप लोगों को कहता है कि एम्पेरिकल फार्मूला फाइंड करो या मॉलिक्यूलर फार्मूला फाइंड करो, या फिर ये जो एन एम आर स्पेक्ट्रोस्कोपी में हम लोगों ने ऊपर वो पढ़े हैं, मतलब पीक्स पढ़ी हैं जो, ठीक है, जिस तरह बेंजीन जो है वो एक पीक शो करती है तो वो पीक समटाइम्स आ जाती हैं, ठीक है। बाकी चीज़ें इंपॉर्टेंट है लेकिन एग्जामिनर जो है वो इस चैप्टर को इतना टच नहीं करता। नेक्स्ट यहाँ पे स्पिन स्पिन कपलिंग की डेफिनेशन लिखी हुई है, आप लोग खुद पढ़ लोगे। यहाँ से जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है हम लोग सिर्फ उसको देखेंगे, ठीक है। ये जो हमारे पास स्पिन स्पिन कपलिंग होती है ये नंबर ऑफ नेबरिंग प्रोटॉन्स पर डिपेंड करती है, ठीक है, ये आप लोगों को पता होना चाहिए। अब नेक्स्ट यहाँ पे एक एग्जांपल उसने दी हुई है, कहता है कि वन वन टू ट्राइक्लोरोइथेन में कहता है कि दो तरह के प्रोटॉन्स होते हैं, ठीक है, तो जिसकी वजह से हमारे पास लो रेजोल्यूशन एन एम आर में ये वन वन टू ट्राइक्लोरोइथेन जो है वो टू पीक्स देती है और हाई रेजोल्यूशन एन एम आर में जो है वो ये फाइव पीक्स देती है, ठीक है। ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, बस आपको यहाँ से सिर्फ ये भी पता होना this is more than enough, ठीक है, कि वन वन टू ट्राइक्लोरोइथेन को जब हम लोग लो रेजोल्यूशन एन एम आर में देखते हैं ना तो सिर्फ दो पीक्स बनते हैं, और अगर हाई रेजोल्यूशन एन एम आर में देखें तो फाइव पीक्स बनते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास एम आर आई, इसमें कोई एम सी क्यू पॉइंट नहीं है, जस्ट आप लोगों को यहाँ से सिर्फ ये पता हो कि एम आर आई जो है वो ये एन एम आर की एप्लीकेशन है, ठीक है। M R I is the application of nuclear magnetic resonance, सिर्फ आपको ये पॉइंट पता हो, दैट इज इट। नेक्स्ट हमारे पास atomic absorption and emission spectrum, ठीक है, कहता है कि हमारे पास वो लाइट जो एमिट होती है बाय ग्लोइंग द मेटल्स तो वो कंटिन्यूस स्पेक्ट्रम शो करती है, ठीक है, और जो गैशियस एटम होते हैं ना ये एमिशन स्पेक्ट्रम शो करते हैं। यहाँ पे आप लोगों ने सिर्फ एक ये चीज़ देखनी है, और दूसरी चीज़ ये कि इस पैराग्राफ को भी आप लोग स्किप करो, इसको भी स्किप करो, ये वैल्यूज़ नहीं आती, ठीक है। यहाँ पे जो है वो देखो, ये आप लोग ऑलरेडी कर चुके हो, हाइड्रोजन के डिफरेंट स्पेक्ट्रम्स होते हैं ना, बाल्मर, पैस्चन, पीफंड, ब्रैकेट, तो उनका आपको पता हो कि वो कौन कौन से रीजन में लाया करते हैं, दैट इज़ इट। बाकी यहाँ पे और कोई एमसीक्यू पॉइंट नहीं है। नेक्स्ट है हमारे पास मास स्पेक्ट्रोस्कोपी। अब इसमें से आप लोगों ने एक चीज़ याद रखनी है कि हमारे पास मास स्पेक्ट्रोस्कोपी को हम लोग यूज़ करते हैं for measuring the atomic mass. Name से इंडिकेट कर रहा है मास स्पेक्ट्रोस्कोपी, तो इसमें हम लोग मास को जो है वो मेजर करते हैं, ठीक है, और इसके साथ साथ हम लोग जो है वो मास टू चार्ज रेशियो को भी जो है वो मेजर कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा हम लोग जो है मास स्पेक्ट्रोस्कोपी को यूज़ करके हम लोग जो है वो आइसोटोप्स को जो है वो आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है, रिलेटिव रिलेटिव आइसोटोपिक मैसेज भी फाइंड कर सकते हैं, ठीक है? रिलेटिव अबेंडेंस ऑफ आइसोटोप्स भी फाइंड कर सकते हैं और हम लोग जो है वो किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड का स्ट्रक्चर भी जो है वो डिड्यूस कर सकते हैं, ठीक है? नेक्स्ट हमारे पास मास स्पेक्ट्रोस्कोपी जो है वो किस तरह से वर्क करती है, तो इसमें जस्ट आप लोगों ने इसके सीक्वेंस को याद करना है। पहले वेपराइजेशन होती है, उसके बाद आयोनाइजेशन होती है, उसके बाद एक्सेलरेशन होती है, फिर उसके बाद डिफ्लेक्शन होती है, फिर उसके बाद जो है वो डिटेक्शन और रिकॉर्डिंग होती है, ठीक है? ये उसके कुछ स्टेप्स हैं, one two three four five. तो इन फाइव स्टेप्स को आप लोगों ने इसी सीक्वेंस में याद करना है। समटाइम्स ये एमसीक्यू में आ जाते हैं, सही है। फिर कहता है कि हम लोग मास स्पेक्ट्रम को यूज़ करके जो है वो एलिमेंट्स के जो है वो नंबर ऑफ आइसोटोप्स फाइंड कर सकते हैं, ठीक है, डिटरमाइन कर सकते हैं। वो कैसे फाइंड करते हैं, जितने हमारे पास पीक्स होंगी ना तो उतने ही नंबर ऑफ आइसोटोप्स भी होंगे, ठीक है, किसी एलिमेंट के। उसके बाद हम लोग जो है वो रिलेटिव एटॉमिक मास भी फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। जो पीक की पोजीशन होगी ना तो वो जो है वो इंडिकेट करेगी रिलेटिव एटॉमिक मास को। इसके बाद हम लोग रिलेटिव अबंडेंस भी फाइंड कर सकते हैं मास स्पेक्ट्रोस्कोपी को यूज़ करके। तो पीक्स की जितनी जो जितनी हाइट्स होंगी ना वो जो है वो डिड्यूस करेंगी रिलेटिव अबंडेंस को, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखा हुआ है कि हमारे पास ये जो स्पेक्ट्रोमीटर होता है ना ये सेपरेट करता है आइसोटोप्स को, ठीक है, जिनके मैसेज डिफरेंट हो लेकिन चार्जेस जो है वो सेम हो, ठीक है। ये दो चीज़ें, दो कंडीशन आप लोगों ने याद रखनी है कि स्पेक्ट्रोमीटर जो है वो उन आइसोटोप्स को सेपरेट सेपरेट करता है जिनके मैसेज डिफरेंट हों लेकिन चार्जेस जो है वो सेम हो। नेक्स्ट है फ्रेगमेंटेशन पैटर्न्स। तो फ्रेगमेंटेशन पैटर्न्स आप लोगों ने इसकी डेफिनेशन खुद पढ़ लेनी है। कहते हैं कि कैटाइन्स जो है वो पीक्स देते हैं जबकि रेडिकल जो है वो पीक्स नहीं देते, ठीक है। और यहाँ पे उसने बोला कि प्रोपानोन जो है मास स्पेक्ट्रम में जो है वो थ्री पीक्स देता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास मास स्पेक्ट्रम में जो है वो डिफरेंट पीक्स होती हैं, ठीक है। एम पीक होती है, बी पीक होती है, ठीक है, M M plus one peak होती है। तो हमारे पास मॉलिक्यूलर आयंस जो पीक शो करते हैं उसे एम पीक कहते हैं, ठीक है। टॉलेस्ट पीक जो होती है उसे बी पीक कहते हैं या बेस पीक कहते हैं। और ऐसे ऐसे पीक जो कि मॉलिक्यूलर आयन प्रोड्यूस करते हैं उनके पास कार्बन थर्टीन हो, ठीक है, तो उसे एम प्लस वन पीक कहते हैं, ठीक है, ठीक है। और एम प्लस वन पीक को हम लोग यूज़ करके जो है वो डिटरमाइन कर सकते हैं नंबर ऑफ़ कार्बन एटम्स को। बस यहाँ पे सिर्फ यही दो तीन पॉइंट्स हैं, बाकी यहाँ पे कोई एम सी क्यू पॉइंट नहीं है। और उसमें से मोस्टली कम ही एम सी क्यूज आते हैं। मैंने आप लोगों को बता दिया कि ज़्यादातर एम सी क्यूज है वो जो हम लोगों ने ऊपर पीक्स पढ़नी थी एन एम आर में वो आती हैं। और दूसरी चीज़ ये कि एम्पेरिकल फार्मूला मॉलिक्यूलर फार्मूला फाइंड करना आता है। Last but not the least यहाँ पे एक एमसीक्यू पॉइंट मेंशन है, कहता है कि instrument use to measure the wavelength absorbed and concentration of absorbing species, तो वो हम लोग जो है वो स्पेक्ट्रोफोटोमीटर के थ्रू जो है वो मेजर करते हैं। तो ये था आप लोगों के पास चैप्टर नंबर ट्वेंटी फोर। उम्मीद है कि आप लोगों ने।